सबसे अच्छा बात यह है कि आप तुरंत कस्टमर के हिसाब का लेन देन एंट्री कर सकते हैं और सबसे बड़ी बात, कस्टमर को इस बात का वो नोटिफिकेशन भी मिल जाता है। और तो और पेमेंट के दिन पेमेंट के लिए आप कस्टमर को रिमाइंडर भी भेज सकते हैं।
डिजिटल इंडिया का डिजिटल खाता।
इधर दिल्ली विधानसभा चुनाव खत्म हुआ, उधर JDU के एमएलसी लालू प्रसाद से मिले। इस बीच सियासी गहमागहमी बिहार में तेज हो गई है। RJD विधायक सुचंद्र राम ने दावा किया है कि JDU के 30 विधायक उनके संपर्क में हैं। तो वहीं JDU ने पलटवार करते हुए कहा कि कौन किसके संपर्क में है ये पता लग जाएगा, बजट सत्र शुरू होने दीजिए। ये बयानबाजी JDU के एमएलसी जावेद इकबाल अंसारी की RJD अध्यक्ष लालू प्रसाद यादव से रांची में हुई मुलाकात के बाद शुरू हुई है। इकबाल अंसारी की मुलाकात इसलिए भी राजनीतिक समीकरण बदल सकती है क्योंकि अंसारी पहले RJD में थे, लेकिन साल 2015 में हुए विधानसभा चुनाव के बाद वो JDU में शामिल हो गए थे। लेकिन अब इसी साल मार्च में उनका एमएलसी का कार्यकाल समाप्त होने वाला है। ऐसे में खबरें हैं कि वो RJD में शामिल होकर फिर से विधान परिषद के सदस्य बन सकते हैं। अंसारी की मुलाकात पर बिहार सरकार में मंत्री नीरज कुमार ने तंज कसते हुए कहा कि एक तरफ हम कब्रिस्तान घेरने में लगे हैं, शराबबंदी कर पैगंबर की ख्वाहिशों को पूरा कर रहे हैं, तो दूसरी तरफ लोग मॉल के लिए जमीन खरीदने वालों से मिल रहे हैं। बिहार सरकार के दो मंत्री नीरज कुमार और अशोक चौधरी ने RJD से 30 विधायकों के संपर्क वाले बयान पर हमला बोला है। नीरज कुमार ने कहा कि जावेद इकबाल अंसारी का कार्यकाल खत्म होने वाला है, इसलिए वो अपनी नई जमीन तलाशने में लगे हैं। हमने तो सम्मान दिया, लेकिन जाने वाले को कौन रोक सकता है। जिस पार्टी का साल 2019 के लोकसभा चुनाव में खाता भी नहीं खुल सका, वो पार्टी JDU के विधायकों को संपर्क में आने की बात कह रही है। ऐसा किस आधार पर कहा जा रहा है, ये समझ से परे है। डूबती हुई नाव पर भला कौन सवारी करता है। वहीं अशोक चौधरी ने कहा कि बजट सत्र खत्म होते ही RJD और कांग्रेस में भगदड़ मचेगी। इन दोनों पार्टियों के कितने विधायक टूटते हैं, ये देखने वाली बात होगी। सूबे में दोनों पार्टियों में पिछले 2 महीनों से पोस्टर वॉर चल रहा है। एक दूसरे के खिलाफ शहरों में पोस्टर लगाकर सवाल पूछे जा रहे हैं, लेकिन अब बात सवालों से आगे निकल चुकी है। मौजूदा दौर में दोनों ही पार्टियों के विधायक अपने दलों के नेताओं से नाराज चल रहे हैं। ऐसे में उनकी ये नाराजगी बिहार की सियासत में क्या गुल खिलाती है, ये देखना दिलचस्प होगा। पटना से सुजीत झा, रांची से आकाश के साथ ब्यूरो रिपोर्ट, bihar tak।